बोनस को लेकर यूनियन और मैनेजमेंट के बीच में सहमति बन चुका है। रेगुलर एम्प्लॉय के लिए चालीस हज़ार पाँच सौ रुपया तय हो चुका है और ट्रेनिज के लिए जो ट्रेनिंग में है उन लोगों के लिए तैंतीस हज़ार तय हो चुका है, लेकिन एक बार में नहीं मिलेगा। यहाँ पर समझने का प्रयास कीजिए। जैसे रेगुलर एम्प्लॉय के लिए चालीस हज़ार पाँच सौ रुपया तय हो चुका है, लेकिन इसमें से अट्ठाईस हज़ार रुपया आपको बोनस के रूप में मिलेगा और बारह हज़ार पाँच सौ रुपया स्प्लेंडिड परफॉर्मेंस के रूप में मिलेगा, जो कि बारह हज़ार पाँच सौ रुपया ये दो बार में आपको मिलेगा। बारह हज़ार पाँच सौ रुपया का पच्चीस परसेंट आपको तत्काल यानी कि अभी मिलेगा बोनस, और तीन हज़ार एक सौ पच्चीस रुपया अभी मिलेगा और बारह हज़ार पाँच सौ रुपया का पचहत्तर परसेंट जो बच रहा है यानी कि नौ हज़ार तीन सौ पचहत्तर रुपया बच रहा है, ये इकतीस मार्च से पहले मिलेगा। उसी तरीके से ट्रेनीज के लिए टोटल तैंतीस हज़ार मिलेगा, लेकिन एक बार में नहीं मिलेगा। बोनस के रूप में आपको छब्बीस हज़ार रुपया मिलेगा, जो कि तत्काल यानी कि अभी मिल जाएगा। और बाकी जो सात हज़ार रुपया बच रहा है ये स्प्लेंडेड परफॉर्मेंस के रूप में मिलेगा, जो कि दो पार्ट में मिलेगा। पच्चीस परसेंट तत्काल यानी कि अभी मिल जाएगा। पच्चीस परसेंट निकालेंगे तो सत्रह सौ पचास रुपया होगा, जो कि अभी मिल जाएगा। और पचहत्तर परसेंट यानी कि सात हज़ार का पचहत्तर परसेंट इकतीस मार्च से पहले मिलेगा, जो कि पाँच हज़ार दो सौ पचास रुपया हो रहा है। बिल्कुल क्लियर हो चुका होगा। अगर कहीं पर डाउट हो तो ज़रूर बताइएगा, मैं फिर से डिस्कस करने का प्रयास करूंगा।